Welcome to 3D homes, मैं सलीम चौधरी एक बार फिर हाजिर हो गया हूँ एक नई वीडियो के साथ जिसका एलिवेशन व्यू आप देख रहे हैं। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 फीट बाई 30 फीट के इस प्लॉट के बारे में, जिसपे हमने एक मॉडर्न डुप्लेक्स home design किया हुआ है। छोटे से इस प्लॉट को हमने काफ़ी खूबसूरत तरीके से डिजाइन किया हुआ है। इसके एलिवेशन और Interior को हमने काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया हुआ है, जो आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। आज इस वीडियो में हम इस प्लॉट के साइड डिटेल्स को जानेंगे, Walkthrough के जरिए इसके Interior को देखेंगे और इसकी 2D Layout को भी समझेंगे। और इसी वीडियो में हम इसकी प्राइसिंग की बात करेंगे, क्योंकि अगर आप इस तरह से अपने घर को डिज़ाइन कराना चाहते हैं तो आपको कितने अमाउंट्स पे करने पड़ेंगे, ये सारे डिटेल्स वीडियो के बीच में है, तो वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और अगर आप चाहें तो इसके 2D Layout को डिस्क्रिप्शन में जाके फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं, वहाँ पे उसकी लिंक दी हुई है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, Walkthrough के जरिए इसे और डिटेल से देखते हैं। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करें, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ हमारे चैनल पर आगे भी आने वाले हैं। चलिए Walkthrough के जरिए इसे और डिटेल से देखते हैं। ये इस प्लॉट का मेन एंट्रेंस है, हम यहाँ से इस प्लॉट में एंटर होंगे। ये इसका गेट है, लेकिन उसके पहले हम इस ग्राउंड फ्लोर का 2D Layout देख लेते हैं। ये ग्राउंड फ्लोर का 2D Layout है, जिसे आप वीडियो पॉज करके अच्छी तरह से देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में जाके इसे फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ गेट से एंटर होंगे तो यहाँ पे राइट साइड में आपको कुछ इस तरह से नजर आएगा। यहाँ पे हमने छोटा सा Garden दिया हुआ है जहाँ पे कुछ प्लांट्स लगे हुए हैं और यहाँ पे हमने कुछ वाटर सेक्शन भी दिया है जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे सामने हमने कुछ ट्री भी दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो इस Garden में अपने चॉइस के अकॉर्डिंग से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, फ्लावर, ट्रीज़ या जो भी चाहें वो आप लगा सकते हैं। यहाँ पे सिटिंग के लिए हमने चेयर भी दिया हुआ ताकि आप यहाँ पे Garden में बैठ सकें और वेंटिलेशन का और ओपन स्काई का मजा ले सकें। यहाँ से आगे आएंगे तो यहाँ पे भी हमने प्लांटर एरिया दिया हुआ है वॉल पे डिज़ाइन करके। और ये एरिया जो हमें आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये पार्किंग एरिया है, यहाँ पे आप अपनी गाड़ियाँ पार्क कर सकते हैं। ये इसका मेन गेट है। इससे एंटर होंगे तो सीधा आ जाएंगे Hall में। Hall में एंटर होंगे तो सामने कुछ इस तरह से आपको एल शेप का सोफा नजर आएगा। यहाँ पे सामने आपको टेम्पल भी देखने को मिलेगा और वेंटिलेशन के लिए पीछे आपको एक स्लाइडिंग विंडो भी मिल जाएगा। एल शेप के सोफे के पीछे आपको वॉलपेपर मिलेगा जो काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और सोफे के सामने ही टीवी यूनिट हमने डिज़ाइन किया हुआ है, जो नीचे से लेकर ऊपर सीलिंग तक कंटिन्यू किया हुआ है, जो कि पूरा कोरियन एंड प्लाईवुड का डिज़ाइन किया हुआ है। टीवी यूनिट कुछ इस तरह से आपको नज़दीक से नजर आएगा और पीछे हमने वॉल पे भी यहाँ पे वॉलपेपर्स यूज किए हैं। ऊपर सीलिंग की बात करें तो हमने पूरा पीओपी का सीलिंग यूज किया हुआ है, जिसमें हमने कई लेयर यूज किया और कई कलर भी यूज किया हुआ है। यहाँ सामने आपको वेंटिलेशन के लिए एक अच्छा खासा विंडो मिल जाता है, जिससे बाहर जाएंगे तो आपको प्लांटर एरिया मिलेगा जहाँ पे कुछ प्लांट्स और ट्रीज कुछ यहाँ पे लगे हुए हैं। बाकी चाहें तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग से इसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, चाहे तो फ्लावर ट्रीज जो भी चाहें लगा सकते हैं। यहाँ से वापस Hall में आएंगे तो यहाँ से सीलिंग कुछ इस तरह से नजर आएगा। सामने आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको एक डिज़ाइन मिलेगा। उसके बाजू में ही यहाँ पे हमने टेम्पल डिज़ाइन किया हुआ है। आप अपने कास्ट के अकॉर्डिंग से इसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, जिस कास्ट से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंग से यहाँ पे आप चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पे सामने देखेंगे तो आपको एक डोर नजर आएगा जो कि टीवी यूनिट से अटैच है। इसमें एंटर होंगे तो बाथरूम मिलेगा। बाथरूम में आएंगे तो यहाँ पे आपको ग्लास का शावर मिलेगा। उसके पीछे आपको यहाँ पे वॉशिंग एरिया मिल जाता है। यहाँ पे आपके वॉशिंग मशीन सेक्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे अपने वॉशिंग मशीन रख सकते हैं और कपड़े वगैरह यहाँ पे धो सकते हैं। इस बाथरूम में आपको वॉश बेसिन, शावर और कमोड देखने को मिल जाएगा। यहाँ से बाहर आएंगे तो वापस आ जाएंगे हॉल में और ये designing के पीछे यहाँ पे हमने डिज़ाइन किया हुआ डाइनिंग टेबल। डाइनिंग टेबल हमने Kitchen से अटैच किया हुआ कुछ इस तरह से देखने में लगा। ऊपर सीलिंग की बात करें तो जिग जैग का सीलिंग मिल जाता है और हैंगिंग लाइट्स मिल जाते हैं और सेंटर में हमने फ़ैन दिया हुआ है। सामने वाला वॉल को हमने ब्लैक किया हुआ है जो कि ऊपर सीलिंग के कॉम्बिनेशन में हमने डिज़ाइन किया और नीचे डाइनिंग टेबल भी हमने सेम कलर का दिया हुआ जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ से सामने ही Kitchen है ताकि आपको खाना सर्व करने में ईजी रहे। आप डाइनिंग टेबल के सामने ही आपको Kitchen देखने को मिल जाएगा और इसके बाहर यहाँ पे आपको सर्विस प्लेटफॉर्म कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दो हैंगिंग लाइट्स भी दिए हुए जो इसकी खूबसूरती को और इजाफा करते हैं। Kitchen की बात करें तो मॉडुलर Kitchen है जिसमें अपर एंड लोअर कैबिनेट मिल जाता है और यहाँ पे एग्जॉस्ट के लिए हमने यहाँ पे एक बड़ा सा विंडो दिया और इसमें हमने चिमनी भी यूज किया हुआ है। Kitchen की टाइल्स की बात करें तो हमने नॉर्मली टाइल्स यूज किया और यहाँ पे हमने सामने वॉश बेसिन भी दिया और उसके बाजू में हमने यहाँ पे फ्रिज का स्पेस भी दे रखा है ताकि आपको किसी तरह का दिक्कत ना हो। Kitchen से बाहर आएंगे, वापस आ जाएंगे हॉल में और अभी बढ़ते हैं फर्स्ट फ्लोर की तरफ। यहाँ पे आपको टेम्पल भी देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट फ्लोर पे जाने के पहले चलिए इसका 2D Layout देख लेते हैं। जो फर्स्ट फ्लोर का 2D Layout है इसे आप देख के समझ सकते हैं कि कहाँ पे हमने कौन सा रूम दिया हुआ, कहाँ पे Balcony और कहाँ पे सारी चीज़ें दी हुई हैं और उसके डायमेंशन इसमें आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। ऊपर जाने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप इस तरह से अपने घर को डिज़ाइन कराना चाहते हैं तो कम से कम आपको इसमें 20 से लेकर 25 लाख स्पेंड करने पड़ेंगे, तब आप इस तरह से अपने घर को डिज़ाइन करा पाएंगे। ऊपर यहाँ पे आएंगे तो आपको दो डोर्स मिलेंगे, एक फ्रंट में मिलेगा, एक लेफ्ट में मिलेगा। चलिए लेफ्ट वाले रूम में इंटर होते हैं और इसके Interior को देखते हैं। यहाँ पे आएंगे तो कुछ इस तरह से आपको छः बाई साढ़े छः का बेड देखने को मिल जाएगा। पीछे पैनलिंग की बात करें तो प्लाईवुड की पैनलिंग है और दोनों तरफ हमने प्लाईवुड यूज किया, उसमें हमने व्हाइट कलर का सनमाइका यूज किया और सीलिंग तक हमने कंटिन्यू किया हुआ है जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे राइट साइड में भी हमने एक डिज़ाइन दिया हुआ है जो कि एक पार्टीशन के तौर पर है और उसमें हमने कुछ डिज़ाइंस भी किए हुए हैं। पीछे पैनलिंग में भी हमने कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया और सभी को एक कॉम्बिनेशन में हमने डिज़ाइन किया है जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। बेड के राइट साइड में यहाँ पे वार्डरोब मिल जाएगा जिसमें अपने कपड़े वगैरह स्टोर करके रख सकते हो। बेड के सामने ही टीवी यूनिट देखने को मिल जाएगा जो कि प्लाईवुड एंड कुरियन का है और वहाँ पे कुछ हैंगिंग लाइट्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको स्टडी रूम मिलेगा जो कि यहाँ पे राइट साइड में है, जो कि डिज़ाइन आपको जो दिख रहा है उसके पीछे हमने यहाँ पे स्टडी रूम डिज़ाइन किया हुआ है। एक छोटा सा पार्ट है जहाँ पे आप बैठ के स्टडी भी कर सकते हैं और बाकी काम भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसमें आएंगे तो यहाँ पे आपको कंप्यूटर रूम भी इसे बोल सकते हैं। यहाँ पे कंप्यूटर टेबल भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए एक अच्छा खासा स्लाइडिंग विंडो, यहाँ पे पीछे कुछ इस तरह से पिक्स लगे हुए हैं और यहाँ पे बुक भी स्टोर करके रख सकते हैं। ऊपर सीलिंग की बात करें तो यहाँ पे भी पीओपी का ही सीलिंग है, बीच में लाइट्स कुछ इस तरह से दिए हुए हैं। यहाँ पे आप चाहें तो ऑफिस का भी काम कर सकते हैं। यहाँ पे सोफ़ा भी दिया हुआ है जहाँ पे आप आसानी से बैठ भी सकते हैं। यहाँ पे आप फैमिली टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं। ये एक छोटा सा स्पेस है जहाँ पे स्टडी, स्टडी रूम और कंप्यूटर रूम भी इसे कह सकते हैं। इसके सामने ही आपको एक डोर नजर आएगा जिसमें इंटर होंगे तो इस रूम का डेडिकेटेड बाथरूम है, उसमें हम इंटर हो जाएंगे। यहाँ पे आएंगे तो कुछ इस तरह से सामने ही आपको ग्लास का केबिन नज़र आएगा। ये ग्लास का केबिन शावर का केबिन है। बाकी इसको टाइल्स की बात करें तो मल्टी कलर का टाइल्स है और इस बाथरूम में आपको वॉश बेसिन, शावर और कमोड देखने को मिल जाएगा। इस बाथरूम से बाहर निकलेंगे, वापस आ जाएंगे स्टडी एरिया में। अभी वापस चलते हैं सेकंड Bedroom की तरफ और देखते हैं उसको हमने किस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है।
यहाँ से बाहर आएंगे, वापस आ जाएंगे पैसेज में और ये सामने जो आपको डोर नज़र आ रहा है ये सेकंड Bedroom का डोर है। इसमें एंटर होंगे तो कुछ इस तरह से आपको सामने छः बाय साढ़े छः का बेड नजर आएगा। पीछे पैनलिंग की बात करें तो नीचे वाल से लेकर ऊपर सीलिंग तक कंटिन्यू किया हुआ है। एक तरफ आपको यहाँ पे हैंगिंग लाइट्स मिल जाएगा और एक तरफ यहाँ पे आपको लैंप भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको वार्डरोब मिल जाएगा जिसमें आप कपड़े स्टोर करके रख, रख सकते हैं और उसके बाजू में आपको आर्म चेयर भी मिल जाएगा। सामने की बात करें तो यहाँ पे टीवी यूनिट कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, इसमें हमने मार्बोनाइट्स के टाइल्स यूज किए हैं और यहाँ पे कुछ हैंगिंग लाइट्स भी देखने को मिल जाएगा। ये डोर से इंटर होंगे तो सीधा इस रूम के डेडिकेटेड बाथरूम में आ जाएंगे। इसमें आएंगे तो आपको इस वॉश बेसिन, शावर और कमोड देखने को मिलेगा। बाकी टाइल्स की बात करें तो इसमें भी हमने क्रीम कलर के नॉर्मल टाइल्स यूज किए हैं और उसी के हाईलाइटर को भी यूज किया और उसी के मैच में हमने इसकी फ्लोरिंग को भी डिज़ाइन किया हुआ है। इस बाथरूम से बाहर आएंगे, वापस आ जाएंगे उसी रूम में और अभी बढ़ते हैं Balcony की तरफ। ये एक बड़ा सा Balcony हमने दिया हुआ है। यहाँ पे बैठेंगे तो आपको अच्छा खासा वेंटिलेशन मिलेगा। यहाँ पे बैठ के जिम, योगा या जो भी चाहे यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ काफ़ी ओपन पैलेस है, यहाँ बैठेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ हमारे आगे भी आने वाले हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।